नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हरीश गौड़ और आप देख रहे हैं theindianpulse. दोस्तों, आज बात कर रहे हैं हम लोग NFRA यानी नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी के बारे में। दो खबर निकलकर वहां से आई हैं। पहली खबर ये है कि एक chartered Accountant पर उसकी वित्तीय अनियमितताओं को देखते हुए उस पर कार्रवाई की गई है और उन पर एक लाख रुपए का जुर्माना, साथ ही साथ एक साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो ये पहली कार्यवाही है NFRA की तरफ से। इसके साथ साथ एक बड़ी खबर और निकल कर आई। NFRA ने अपनी Audit Quality Review report जारी की है 390 पेज की, और इसमें उन्होंने बड़े आरोप लगाए हैं बिग फोर फर्म्स पर। एक तरफ जहां EY member SRBC and company LLP पर आरोप लगे हैं। The Hindu business line में छपी खबर के अनुसार अगर हम बात करें तो EY member SRBC and company LLP जो Infrastructure Leasing और Financial Services Group की ऑडिटर हैं और उन्होंने Audit की 2017-18 की, जिसमें बड़े खुलासे किए गए हैं। कहा गया है कि इन्होंने न तो स्टैंडर्ड ऑफ Audit 700, 220, 200 का पालन किया है और न ही जो ऑडिटर की इंडिपेंडेंस है उसका ध्यान रखा गया है। सेक्शन 144 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 का हवाला देते हुए इस रिपोर्ट में कहा गया है कि उन्होंने जो कार्य प्रोहिबिटेड थे एक ऑडिटर को करने के लिए, वो कार्य भी उनके या उनके पार्टनर फर्म ने किए हैं। तो ये कहीं ना कहीं बड़े आरोप लग रहे हैं इंडिपेंडेंस को लेकर भी। EY के साथ साथ ही Deloitte Haskins and Sells LLP पर भी लगभग इसी तरीके के आरोप लगाए गए हैं। जो एग्जीक्यूटिव समरी जारी की है NFRA ने, उस एग्जीक्यूटिव समरी को भी आप देख सकते हैं, हमारी स्क्रीन पर चल रही है। तो उसमें भी लगभग यही आरोप लगाए गए हैं। सभी सेक्शंस का कोट किया गया है और बताया गया है कि कैसे बिग फोर इन सब वॉयलेशंस को करते हुए Audit रिपोर्ट जारी की और ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दिया गया, जिससे स्टेक होल्डर्स को ना तो टाइमली मैनर में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड हो पाई और ना ही उन लोगों को सही पिक्चर डिपिक्ट हो पाई इन एंटिटीज की। आपको बता दें, Infrastructure Leasing और Financial Services Group में लगभग 250 लिस्टेड और नॉन लिस्टेड कंपनीज हैं, एसोसिएट्स हैं, जॉइंट वेंचर हैं। तो कहीं ना कहीं ये एक बड़ा आरोप लगा है इन बिग फोर पर। देखना ये होगा कि जिस तरीके की कार्रवाई उस गुलशन जगदीश झाम नामक chartered Accountant पर की जाती है, उनको प्रतिबंधित किया जाता है, क्या यही कार्यवाही अब बिग फोर पर भी होने वाली है?
तो ये एक बड़ा सवाल आकर खड़ा हो गया है। NFRA की तरफ से कार्यवाही शुरू हो गई है, तो सभी chartered accountants को संभल करके अब अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार करने होंगे। उम्मीद है आपको हमारी ये जानकारी पसंद आएगी। आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, thank you very much.